Hey guys Divyansh welcome back to another episode of match preview और आज के एपिसोड में हम लोग बहुत ही फ्रेंडली और कंफर्टेबल you know तो चाय पे चर्चा वाली बात करेंगे कि आज के मैच में क्या हो सकता है, कौन कितना पानी में है और क्या सही में ये इतना एक तरफा मैच है कि यहाँ पर इस मैच पे एक लुक देने की भी जरूरत नहीं है और स्ट्रेट अवे कहना कहना है कि Manchester City यूनाइटेड को फोड़ देगी। क्या सही में एक तरफा मैच है या फिर एक्चुअली में यहाँ पर एरिक टेन हैग अपने अडेप्टिव और रिएक्टिव होने का एक बार फिर से प्राइम एग्जाम्पल दे सकता है और सिटी को स्टन कर सकता है? क्योंकि अगर हम पिछले कप फाइनल्स की बात करें या फिर नॉकआउट स्टेजेस की बात करें तो 2010 के बाद से अब तक 10 मैचेस में मैनचेस्टर यूनाइटेड ने सिटी को 6 बार हराया है, वहीं सिटी ने यूनाइटेड को 4 बार हराया है। अब सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर कि स्टोरी किसके हिसाब से चल रही है और अभी तक का अगर मोमेंटम की बात करें तो वो कैसे। अब देखो यार, ये मोमेंटम और स्टोरी की बात करें तो ये थोड़ा सा पर्सपेक्टिव बेस्ड है, मतलब ये ऑब्जेक्टिव नहीं है जिसको आप लाइक या तो ब्लैक कह दोगे या फिर व्हाइट कह दोगे, थोड़ा ग्रे एरिया में आता है क्योंकि ये पर्सन टू पर्सन के ओपिनियन पर डिपेंड करता है। क्योंकि अगर हम यहाँ पर Manchester City की बात करें, आप कह सकते हो कि यहाँ पर ब्रेंटफोर्ड के अगेंस्ट वो हार गए, उससे पहला मैच वो यहाँ पर ड्रॉ कर गए, तो कहीं ना कहीं मोमेंटम यहाँ पर नीचे होगा। लेकिन then you have to understand कि शायद से पेप गार्डियोला ने इतनी हैवीली रोटेट करी अपनी टीम और ये जो लास्ट के दो रिजल्ट हैं ये मैटर ही नहीं करते, क्योंकि अप अंटिल then वो यहाँ पर रियाल मैड्रिड को तोड़ चुके थे, वो यहाँ पर प्रीमियर लीग जीत चुके थे, चैंपियन लीग के फाइनल में थे और यहाँ पर FA Cup final के लिए अपने आप को प्रिपेयर करना था, तो मच नीडेड रेस्ट यहाँ पर उसको देना था। साथ ही आप ये भी कह सकते हो कि Manchester City ने तब मतलब एक्सेलरेटर से अपना पैर हटा दिया जब उनको लगा कि अब उसकी जरूरत ही नहीं है। अगर हम यूनाइटेड की बात करें, यूनाइटेड की अगर अभी तक की इसकी बात करें तो वो खेलते हुए आ रहे हैं, फुलम को हराया है उन्होंने, तो उनके पास एक अच्छा खासा यहाँ पर मोमेंटम है। अगर हम विनिंग रेट की बात करें तो वो अभी मैच जीत रहे हैं। Then you have to understand this as well कि आपको ये समझना पड़ेगा कि भैया मैनचेस्टर यूनाइटेड की अगर अभी तक के स्टैट्स की बात करें तो इवन if देखो प्रीमियर लीग में तीसरा कंफर्म कर लिया है, अगर हम यहाँ पर FA Cup final की बात करें तो फाइनल तक आ गए, यानी कि रनर अप तो जाएंगे ही जाएंगे, एटलीस्ट बेयर मिनिमम है। और यहाँ पर अगर हम काराबाओ कप की बात करें तो वो भी जीत लिया है। तो all and all story wise दोनों के पास अपने अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं, लेकिन जहां पर एक कोलाइड करता है ना वहां पर यह कि क्या सही में एरिक टेन हैग पेप गार्डियोला को रोक सकता है। अब देखो यहां पर तुमको समझना पड़ेगा कि पेप गार्डियोला के अगर अभी तक की इसकी बात करें तो ये वो टीम है जो कि मैं मानता हूं कि सबसे बेस्ट है Manchester City में। No disrespect to any of the team जो कि Manchester City में पेप ने बिल्ड करी है, लेकिन ये वो टीम है जिसके पास ना ही सिर्फ वो टैक्टिकल एक्यूमन है, बल्कि सही बताऊं तो इन पे सालों पे दिमाग भी है और इनके पास वो मेंटालिटी भी पहली बार मेरे को ऐसा लग रहा है कि Manchester City में इंस्टिल्ड कर दी गई है कि भाई even if they didn't win the Champions League एक भी बार, This is the time वो ये जीत जाएंगे। मतलब एक होता है ना कि आप जीते नहीं हो, लेकिन आपको वो फियर, वो आपको डराने वाला और साइकोलॉजिकल गेम ही इतना भारी पड़ जाता है कि अगर आप जीतने के लायक भी हो ना, आप तब भी नहीं जीत पाओगे। अच्छा, यहां पर आपको ये चीज समझनी ही पड़ेगी कि इस मैच का जो गेम स्टेट रहेगा वो यूनाइटेड के पक्ष में जीरो से लेकर नाइंटी में किसी भी मिनट नहीं रहेगा। और यही चीज हमने देखी थी, चाहे आप यहाँ पर छह तीन का उठा लो या फिर आप दो एक का उठा लो, गेम यहाँ पर ट्रांजिशन पे ही डिपेंड हुआ था। और यूनाइटेड का जो सबसे बड़ा वेपन होगा ना, वो भी ट्रांजिशन ही होगा। अब आपको समझना पड़ेगा कि सबसे पहले दोनों टीम्स के हम टीम न्यूज की बात करें तो देखो, जहां तक कि लग रहा है कि पेप गार्डियोला जो कि मास्टरमाइंड है अनप्रिडिक्टेबल का और out of the box equation को लेके आने का, इस बार वो ये चीज नहीं करेगा। और उसके पीछे बहुत बेसिक बेसिक्स है यहाँ पर उसके like well test and proved उसके एक्सपेरिमेंट है जिसके साथ इस बार वो छेड़छाड़ नहीं करेगा जब सही में ट्रेबल यहां पर ऑन the line है। हर एक मैच जो कि अब दो ही मैच बचे हैं, एक तो यही मैच बचा है और एक इंटर के साथ चैंपियन लीग फाइनल बचा है। तो सी कप कंपटीशन में पता है यार यही होता है कि अंडरडॉग्स होते हैं, फिर ऑफकोर्स फेवरेट्स होते हैं, टैक्टिकल आपके पास एक्यूमन होता है, आपके पास टैक्टिकल सुपीरियोरिटी होती है, आपके पास मोमेंटम होता है, आपके पास टैक्टिकल जीनियस होता है, आपके पास तमाम चीज होती है। बट फुटबॉल एक क्रूअल गेम होता है। आपके पास दस में से नौ चीजें आपके पक्ष में हो सकती हैं, लेकिन क्या हो पता कि उस दिन जब फुटबॉल हो तो वो जो एक चीज नहीं थी आपके पास वो यहाँ पर नब नौ पे भारी पड़ जाए। तो अगर यहाँ पर हम पहले मिसिंग प्लेयर्स की बात करें, देखो एंथनी मार्शल नहीं होगा इस मैच में, एंटनी इस मैच में नहीं होने वाला है। साथ ही यहाँ पर अगर हम लिसांड्रो मार्टिनेज की बात करें तो वो भी इस मैच में अवेलेबल नहीं है। इसी के साथ अगर हम बात करें यहाँ पर Manchester City से, तो उसकी स्टार्टिंग इलेवन जो मैं प्रेडिक्ट कर रहा हूँ वो यहाँ पर है कि एडरसन खेलेगा, उसके बाद यहाँ पर काइल वॉकर खेलेगा। और काइल वॉकर का खेलना बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि अगर Manchester City के पर्सपेक्टिव से देखें तो यूनाइटेड का, क्योंकि एंथनी मार्शियल नहीं है, जो कि एंथनी मार्शियल बहुत ज्यादा जरूरी है कंसिडरिंग the fact कि वो गेम को रोक भी सकता है और गेम को क्रिएट भी कर सकता है एक स्टेटिक विजन के साथ। ऐसे में सबसे ज्यादा, और एंटनी भी नहीं है, तो ऐसे में सबसे ज्यादा थ्रेटनिंग प्लेयर कौन है? देखो सैंचो भी हो सकता है और बात करेंगे अभी बाकी प्लेयर्स पे, that is Marcus Rashford. और मार्कस रैशफोर्ड बेस्ट पोजीशन उसकी लेफ्ट से आती है। So it's typically Marcus Rashford slash Vini Junior versus Kyle Walker. और काइल वॉकर हमने देखा है कि अगर Manchester City की बिल्डअप की बात करें, चाहे वो फोर टू फोर हो या फिर थ्री टू फाइव हो, क्योंकि जहां यूनाइटेड फोर मैन डिफेंस के साथ जाती है, जिसमें आपका आप ये समझ लो कि यहाँ पर आ, यहाँ पर सबसे पहले आयरन वैन बिसाका होगा, जो कि अगेन मैं प्रेडिक्ट करता हूं कि आयरन वैन बिसाका को ही खेलना चाहिए अहेड ऑफ डिएगो डालो। उसके बाद यहाँ पर वरान की बात करें, लिंडलॉफ की बात करें या फिर लूक शॉ की बात करें, चारों का डिफेंस होगा, लेकिन इनके सामने पांच सिटी के प्लेयर्स उतरते हैं। और उसकी बात करें तो वो है यहाँ पर बर्नार्डो सिल्वा, उसके बाद यहाँ पर बीच में केविन डिब्रॉइन, फिर erling Haaland, गुंडगन और यहाँ पर जैक ग्रिलिश। ऐसे में आपको अब तुम कहोगे कि यार ऐसा क्या है, मतलब United five at the back भी तो कर सकती है, लेकिन तुमको समझना पड़ेगा कि फाइव एट द बैक होता नहीं है, क्योंकि मार्कस रैशफोर्ड से आप यहाँ पर अज्यूम नहीं कर सकते और एक्सपेक्ट भी नहीं करोगे कि देखो मार्कस रैशफोर्ड को आप डिफेंसिव ड्यूटी दे ही नहीं सकते, क्योंकि अगर आपने अपने एकमात्र आउटलेट को डिफेंसिव ड्यूटी दे दी तो फिर काय का आप यहाँ पर ट्रांजिशन में अटैक करने वाले हो। It's like आपने एसी मिलान में रफेल लियाओ को ये कह दिया कि भाई तेरे को फाइव मैन डिफेंस करना है, या फिर आपने विनीसियस जूनियर को कह दिया कि आपको फाइव मैन, मतलब ये हो सकता है, मतलब ऑफकोर्स यहाँ पर टेन हैग कहेगा कि भाई देख तेरे को जब भी मौका मिले तू यहाँ पर ड्रॉप बैक करने वाला है और फाइव मैन डिफेंस करने वाला है, but majority of the times ये होगा कौन, ये होगा दूसरी साइड से, यानी कि ये होगा जेडन सांचो की साइड से, जो कि मेरे हिसाब से राइट विंग पे स्टार्ट कर सकता है। अभी इस पॉसिबिलिटी को भी हम एक्सप्लोर करेंगे। साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पर Manchester City के अगर मिडफील्ड की, तो of course it would be Gundogan and Rodri, उसके आगे नंबर टेन पे केविन डिब्रॉइन, फिर इधर यहाँ पर बर्नार्डो सिल्वा, इधर जैक ग्रिलिश और सबसे आगे erling Haaland. जो बेसिक बेसिक मोटे मोटे तौर पर टैक्टिक्स रहेगी वो यही रहेगी कि भैया यहाँ पर फोर टू फोर में बिल्डअप होगा, लेकिन यहाँ पर बिल्डअप होते होते कब वो थ्री टू फाइव का शेप ले लेगा, जहां पर काइल वॉकर, रूबन दियास और यहाँ पर अकांजी, वो यहाँ पर तीन मैन का डिफेंस बनाएंगे। उसके साथ यहाँ पर जॉन स्टोन्स ऑफकोर्स अपनी एक्सीलेंस को शो करते हुए मिडफील्ड में आएगा और यहाँ पर मिडफील्ड में जॉन स्टोन्स और रॉड्री यहाँ पर ऑपरेट करेंगे। वहीं अगर हम बात करें तो Haaland और केविन डिब्रॉइन की यहाँ पर जिस तरीके से लाइक जुगलबंदी चलाई वो फिर से एक बार चलाई जाएगी। और दिस इज द बेसिक, बहुत बेसिक पार्ट जो कि Manchester City इस गेम में खेलने वाली है। अब यहाँ पर यूनाइटेड को दो तीन चीजें जो सबसे ज्यादा ध्यान देनी है। देखो यूनाइटेड की अगर मैं बात करूं ना तो यूनाइटेड को इजी ओपोनेंट बिल्कुल भी नहीं है। देखो नहीं है यूनाइटेड, अगर सिटी ने फोड़ा है बहुतों को तो यूनाइटेड ने भी कुछ हिस्सों को तो फोड़ा है। इस अगर इस कैंपेन की बात करें, बड़ी बड़ी टीमों टीम्स को उसने हराया है। लेकिन आपको ये चीज समझनी पड़ेगी जो सबसे बड़ा डिफरेंस है सिटी और यूनाइटेड में वो उनका प्रेस है। देखो यूनाइटेड का जहां प्रेस बहुत इसमें को लगता है कि इंडिविजुअल लेवल पे बहुत फ्लॉड है। अगर कलेक्टिव लेवल देखो इंडिविजुअल लेवल पे जब सबका अपना बेस्ट प्रेस आता है तब जाके आप एक कलेक्टिव प्रेस बना सकते हो। और आप सिटी का प्रेस वर्सेस यूनाइटेड का प्रेस, इसमें जमीन आसमान का फर्क है। उसमें भी अगर सिटी रिलेंटलेस प्रेस कर पाई तो यूनाइटेड को सबसे बड़ा ड्रॉबैक यह है कि डेविड दे गिया की जो यहां पर ऑन द बॉल जो उसकी टेक्निकल एबिलिटी है वो इतनी ज्यादा लिमिटेड है कि यूनाइटेड को गलती करनी ही पड़ सकती है। अब देखो इसका एक बिग गैम्बल ये होता है कि जो हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड वाला सिचुएशन होता है वो ये होता है कि अगर यूनाइटेड ये ट्राई मार रही है कि हमको लॉन्ग बॉल से डालनी है और हमको तो गोल किक से सीधे डायरेक्ट यहां पर मिडफील्ड में या फिर अटैक पे देना है, then they have to make sure. और यहां पर एक मैं स्पॉइलर है, यहां पर मैं एक वो ईस्टर एग देना चाह रहा हूं, अगर आप लॉन्ग बॉल जाने ही वाले हो तो ऐसा हो सकता है कि वो वेगोस्ट को खिला दे। और इसके पीछे एक सिंपल सा है कि टेन हैग को पता है देखो यार ये रिस्क तो हमारे पास है ही है कि हम यहाँ पर डेविड दे से ये तो नहीं कह सकते कि तू एडर्स के साथ खेल, बल्कि वो लॉन्ग बॉल ही डालेगा। अब ऐसे में यूनाइटेड को ये समझना पड़ेगा कि भैया एक चांस मिलेगा, ये जो लॉन्ग बॉल डलेगी ना, ऐसे में आपके पास एक प्लेयर होना चाहिए जो कि आप एडिन जेको की बात करें, ओलिवियर जिरूड की बात करें, करीम बेंजेमा की बात करें, लेवेंडोव्स्की, ये जो आउटलेट्स होते हैं, अब ये तो नहीं है, तो ऐसे में आपके पास वेगोस्ट है, एटलीस्ट प्रोफाइल तो सेम है, और यहां पर आपको ऐसा प्लेयर चाहिए जो कि उस बॉल को होल्ड कर सके और इतना मार्कस रैशफोर्ड, जेडन सांचो या फिर बाकी के जो विंगर्स प्लेयर्स, अटैकिंग प्लेयर्स हैं, वो अपना काम यहाँ पर कर सकें। तो ये चीज एक बहुत मोटे मोटे तौर पे यहाँ पर मैनचेस्टर यूनाइटेड को देखने की भाई किस तरीके से हम यहाँ पर जो एक छोटा सा गैम्बल कर रहे हैं वो हमारे मतलब एक छोटे से छोटे चांस को भी किस तरीके से मैक्सिमाइज करना है, मैनचेस्टर यूनाइटेड की यही स्ट्रगल रहेगी। क्योंकि अगर आप लॉन्ग बॉल को डुअल्स नहीं जीत पाए तो होगा क्या? होगा एक्चुअली में यह कि Manchester City जिसके पास ऑलरेडी पोजीशन होगा, Manchester City जिसके पास ऑलरेडी टेक्निकल एबिलिटी है, वो वापस से आपको पिन बैक कर देगी और आप कितना ही अच्छा डिफेंस कर लो, आप कितना ही अच्छा डिफेंस कर लो, डिसिप्लिन डिफेंस कर लो, Manchester City अगर अपने फुल फ्लेज पोजीशन में आ गई और अपने फुल फ्लेज यहाँ पर जिस तरीके से वो खेलती है उसमें आ गई तो यूनाइटेड नहीं रोक पाएगी। तो क्या सही में यहाँ पर हम लोग कलेक्टिव की बात करें तो क्या इंडिविजुअल ब्रिलियंस यानी अर्लिंग ब्रॉथ Haaland को रोकने का कोई चांस नहीं है? क्या यहाँ पर सही में erling haaland एक हैट्रिक या फिर गोल गैलोर होने वाला है? देखो यहाँ पर आपको मैं एक छोटा सा स्टैट्स बताता हूँ। देखो डिस्पाइट कि यहाँ पर अगर हम बात करें पचास पचपन गोल मार दिए erling haaland ने, एस्टॉनिशिंग रिकॉर्ड है और इतना सेक्सी रिकॉर्ड होता नहीं है। अगर लाइक अगर हम यहाँ पर लाइक ऑर्डिनरीली बात करें तो, और वो भी पहले ही लाइक मेडन अपने प्रीमियर लीग सीजन में ये करके दिखाना वो अपने आप में काफी ज्यादा इंप्रेसिव है। लेकिन एक स्टैट क्या है कि अपने चालीस परसेंट गेम में erling haaland ने इस सीजन लगभग पचास पचपन के आसपास ही गेम खेले हैं सिटी के लिए, उसमें से चालीस परसेंट गेम में Haaland ने एक भी गोल नहीं मारा है। अगर आप यहाँ पर जनवरी में यूनाइटेड की जो विक्ट्री थी सिटी में दो एक से, उसमें भी सिर्फ दो शॉट यहाँ पर erling haaland ने लिए हैं। अगर रियल मैड्रिड की बात करें तो कपड़े फटवा लिए थे लेकिन Haaland से नहीं फटवाए थे। तो यहाँ पर आपको ये चीज देखनी पड़ेगी कि लाइक एक तो Manchester City का अटैक है, एक सिर्फ erling haaland अटैक है। मतलब एक तो होता है कि सिटी अपने यूजुअल तरीके से गोल मारेगी, सब करेगी, जो सिटी का होता है परफेक्ट गोल क्रिएशन। एक होता है Haaland का, कुछ नहीं मैं सब कुछ दे दो, zero point zero one X G में भी अपना पूरा का पूरा एक गोल दे दो, आपको इम्पॉसिबल सा अटेम्प्ट लगेगा लेकिन गोल हो जाएगा। यहां पर आपको ये समझना पड़ेगा कि देखो यार मैनचेस्टर यूनाइटेड रोक तो सकती है Haaland को, लेकिन then again Manchester United Haaland plus Manchester City के अटैक को कैसे रोकेगी? क्योंकि Haaland लाइक उसमें केविन डिब्रोइन भी आ जाता है, उसमें जैक ग्रिलिश भी आ जाता है, उसमें बर्नार्डो सिल्वा भी आ जाता है, और उसमें यहाँ पर आपको गुंडोगन को भी देखना पड़ेगा क्योंकि जिसकी जो मेंटालिटी है, जिसका जो फुटबॉल आईक्यू है वो गेम बाय गेम बढ़ रहा है। ऐसे में यहाँ पर मैनचेस्टर यूनाइटेड के पास जो मौका है सबसे बड़ा वो ट्रांजिशन है, और यहीं पर ही यहाँ पर टेन हैग की सिलेक्शन बहुत ज्यादा मायने रखते हैं कि आप यहाँ पर क्योंकि मार्सियाल नहीं है, एंटनी नहीं है, तो क्या आप यहाँ पर जेडन सांचो को राइट विंग पे खिलाने वाले हो या फिर ब्रूनो फर्नांडिस को राइट विंग पे खिलाने वाले हो? क्योंकि अगर आप फोर टू थ्री वन के साथ जा रहे हो और आप यहाँ पर ये कहते हो कि भैया देखो मैं तो एक काम कर रहा हूं, मैं तो ब्रूनो को नंबर टेन खिला रहा हूं, उसके बाद ऊपर मैं मार्कस रैशफोर्ड को खिला रहा हूं, लेफ्ट विंग पे गार्नाचो खिला रहा हूं, राइट विंग पे जेडन सांचो खिला रहा हूं, तो इसका मतलब आप यहाँ पर कासिमिरो, एरिक्सन और ब्रूनो की मिडफील्ड के साथ जा रहे हो। लेकिन अगर आप यहाँ पर गार्नाचो को बाहर बिठा रहे हो और आप कहते हो कि भैया मैं तो एक काम कर रहा हूं, मैं तो जेडन सांचो को खिला रहा हूं लेफ्ट विंग, मार्कस रैशफोर्ड को खिला रहा हूं मैं यहाँ पर स्ट्राइकर, और यहाँ पर ब्रूनो को खिला रहा हूं राइट विंग, तब आपके पास एक मौका हो जाता है कि आप यहाँ पर फ्रेड आप यहाँ पर कासिमीरो और एरिक्सन को एक साथ खिला सकते हो। अब देखो ये जो प्रोस्पेक्ट है कि फ्रेड को खिलाना चाहिए, वो मेरे को लगता है कि इस चीज से भी उठाएगी, क्योंकि आपको मिडफील्ड में एक इंजन चाहिए, आपको मिडफील्ड में एक बंदा चाहिए जो भाग सकता है, आपको टेक्निकल एबिलिटी चाहिए, लेकिन आज आपको एथलेटिज्म भी चाहिए, क्योंकि जब ट्रांजिशन की बात आती है तो you need game to be in a chaos. आपको सेटल नहीं होना, क्योंकि आप यहां पर सिटी को दबा नहीं सकते और सिटी आपसे दबेगी नहीं, तो वो यहां पर आपको केओस चाहिए ही चाहिए। ऐसे में यहां पर मेरे को लगता है कि I think, क्योंकि देखो वेगहोस्ट का जो लाइक वेगहोस्ट अगर ये सेलेक्ट करता है तो मैं समझ जाऊंगा कि डेविड देगे वाली जो प्रॉब्लम है और जो आपके पास होल्डअप वाली बात है वो ठीक हो जाएगी। लेकिन मेरे को ये चीज लगती है कि अगर Marcus Rashford, Garnacho, Jadon Sancho, Bruno, इन चारों को खिलाया जाता है एक साथ, तो I think उसके चांसेस ज्यादा अच्छे हैं। आप अगर हम गोल क्रिएशन की बात करें और गोल थ्रेटनिंग की बात करें इन कंपैरिजन टू अगर बाकी की बात करें, ऐसे में मेरे को तो यहाँ पर यही लगता है कि गार्नाचो को स्टार्ट देना पड़ेगा। I know कि भाई ये जो प्रोस्पेक्ट है, जो ये जो चांस होता है, ये जो एक अजम्पशन हमने लगा रखा है कि he is one of the best and most threatening direct straight forward, अगर हम सब्सटीट्यूट की बात करें वो बनता है। लेकिन आपको फिर ये भी समझना पड़ेगा कि सिटी के पास, सिटी की बेंच स्ट्रेंथ से आप भिड़ नहीं सकते। You need to have पहला गोल आपका हो रहा है। अगर आपने पहला गोल कंसीड कर लिया तो यूनाइटेड की इस टीम में मैं सही बता रहा हूं, अभी तक मेरे को वो कैरेक्टर दिखता ही नहीं है कि ये वन जीरो से कैसे यहां पर कम बैक कर सकता है। They need पहला गोल। अगर पहला गोल आ गया तो अपन एटलीस्ट इस गेम को लंबा खींच सकते हैं, हम यहां पर लाशों की तरह बिछ सकते हैं यहां पर गोल के सामने, उसके बाद हम यहां पर बात कर सकते हैं। देखो ओवरऑल अगर हम एरन एंड बिसाका की बात करूं तो मेरे को Bissaka one v one, of course one v one one of the best one v one defending defender है, तो उसमें तो कोई डाउट नहीं है। डालो ठीक है, but Dalot from the bench आए पॉजिटिव वगैरह करे ठीक है। वेगोस्ट का भी ठीक है, अगर आए तो पॉजिटिव फ्रॉम the bench सही लगेगा। आज गार्नाचो का स्टार्ट मैं यहां पर कहीं ना कहीं चाहता हूं कि भाई स्ट्रेट फॉरवर्ड आपको ट्रांजिशन में नंबर्स चाहिए। आप यहां पर न-, इस गेम को अगर आप शुरू से चले गए कि हम जितना लंबा, अगर आपने जोसे मोरिन्हो वाली स्ट्रैटेजी अपना ली कि भैया गेम देखेंगे लास्ट में एक मौके का देखेंगे, वो मौका नहीं आएगा। This Manchester City is mentally drilled, जहां पर यूनाइटेड लैक करती।